नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप Live Cities देख रहे हैं। आज हम बात करेंगे बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के तीन बेहद करीबी मंत्रियों के बारे में। देखिए, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार क्या फैसला लेंगे, क्योंकि कयास बहुत लगाया जा रहा है। हालांकि कहा जा रहा है कि महागठबंधन में ऑल इज़ वेल है, लेकिन इंडिया अलायंस जो कि नीतीश कुमार की एक कल्पना थी, नीतीश कुमार ने गैर भाजपा दलों को एकजुट किया, सभी के पास गए, सभी को एक साथ लाए। पटना में ही पिछले साल 2023 में जून के महीने में बैठक हुई, उसके बाद फिर कर्नाटक में बैठक हुई, मुंबई में बैठक हुई, दिल्ली में बैठक हुई, कई बैठकें हुई, लेकिन अभी तक सीट शेयरिंग की बात फाइनल नहीं हो पाई है। अब ऐसे में नीतीश कुमार की पार्टी JDU का रुख काफ़ी ही अलग है। नीतीश कुमार की पार्टी में सब कुछ ठीक है, ये बात भी सही है। हाल ही नीतीश कुमार ने एक और दायित्व संभाला है, नीतीश कुमार ही अपनी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हुए हैं। तो नीतीश कुमार के एक बेहद करीबी तीन मंत्रियों की आज हम चर्चा करेंगे, क्योंकि जो वो बोल रहे हैं, जो उनके मंत्री कह रहे हैं, उन बातों से कुछ ना कुछ इशारा तो ज़रूर मिल रहा है कि होने क्या वाला है। देखिए, नीतीश कुमार हालांकि क्या फैसला लेंगे, क्या फैसला वो तय कर रहे हैं, हमने कहा नीतीश कुमार सस्पेंस फिल्म के डायरेक्टर हैं, सस्पेंस क्रिएट रखते हैं, प्रेशर भी क्रिएट रखते हैं। नीतीश कुमार क्या फैसला लेंगे कोई कह नहीं सकता है। उनके जो बेहद खास लोग हैं वो भी नहीं बता सकते हैं कि नीतीश कुमार करेंगे क्या। हालांकि खरमास के बाद, यानी कि 15 जनवरी के बाद जब मकर संक्रांति का भोज होगा, कई जगहों पर दही चूड़ा का भोज होगा, उसके बाद बिहार की सियासत में ज़रूर कुछ होगा। सीट शेयरिंग की बात पर फिलहाल हम बात करते हैं। कयास तो बहुत लगाए जा रहे हैं कि कुछ होने वाला है, लेकिन सीट शेयरिंग को लेकर अभी तक बातें अटकी हुई हैं। मल्लिकार्जुन खड़गे, कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष, उन्होंने कहा कि 15-20 दिनों में सब कुछ तय हो जाएगा, यानी कि अभी 15-20 दिन और लेंगे, यानी कि क्या जनवरी महीना खत्म होने के बाद सीट शेयरिंग होगा? क्योंकि अगर हम चुनाव की बात करें तो फरवरी महीने के अंत में या मार्च के फर्स्ट वीक में ही चुनाव की घोषणा हो जाएगी, लोकसभा चुनाव की घोषणा हो जाएगी। 2024 का चुनाव एक बड़ा रण है और इस भीषण रण में खूब बयानबाजियां होंगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी बिहार आ रहे हैं, बेतिया आ रहे हैं इसी जनवरी के महीने में, अमित शाह भी बिहार आ रहे हैं, राजनाथ सिंह भी बिहार आ रहे हैं। तो बड़े बड़े एनडीए के नेता जो हैं वो बिहार पहुंचेंगे, अपनी बातें रखेंगे, लोगों को लुभाएंगे और अपनी कामों को गिनवाएंगे, कितना काम उन्होंने किया है, ये सभी बातें होंगी। तो एक तरफ जहाँ एनडीए अलायंस है, एनडीए गठबंधन है जो काफ़ी तेज़ी से काम कर रहा है, वहीं दूसरी ओर इंडिया अलायंस में इतनी सुस्ती क्यों है, जिस कारण नीतीश कुमार का जो गुस्सा है वो भी देखने को मिल रहा है। नीतीश कुमार कांग्रेस से काफ़ी नाराज़ चल रहे हैं, ये भी दिख रहा है, और जिसका असर बिहार में महागठबंधन की सरकार पर भी पड़ रहा है। भले ही सब कोई कह रहे हो ऑल इज़ वेल है, तेजस्वी यादव भी कह रहे हैं ऑल इज़ वेल है, लेकिन नीतीश कुमार के बेहद तीन करीबी मंत्री, सबसे पहले Vijay Choudhary, बिहार सरकार के वित्त मंत्री, उन्होंने भी पिछले दिनों नाराज़गी जताई कि काफ़ी लेट हो चुका है, कांग्रेस के कारण काफ़ी देर हो चुकी है, सीट शेयरिंग की बात कब तक हो जानी चाहिए थी, कब के हो जानी चाहिए थी, लेकिन अभी तक नहीं हुई है। देखिए, जून महीने में जो बैठक हुई थी इंडिया की, गैर भाजपा दलों की, आज भी बात वहीं के वहीं है। Vijay Choudhary ने इस बात को माना, पिछले दिनों पत्रकारों से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि जो बातें तेईस जून तक जहां बातें अटकी हुई थी, अभी भी बातें वही हैं, यानी कि चार बैठकें हुई, चार बैठकों के बाद भी कितनी तैयारी हुई है, एनडीए से लड़ने के लिए इंडिया अलायंस कितना तैयार है, ये बात इंडिया अलायंस को समझना होगा, आरजेडी को समझना होगा, बिहार में कांग्रेस को समझना होगा और तमाम जितनी घटक दलें हैं, सीपीआई है, सीपीआईएमएल है, उन सभी पार्टियों को समझना होगा कि आखिर हो क्या रहा है, क्या ये चल रहा है और इससे कितना नफ़ा नुकसान है आने वाले समय में। क्या सच में एनडीए को चुनौती देने का मन बना लिया है इंडिया ने? क्या ऐसी तैयारियों के साथ एनडीए को टक्कर देंगे लोकसभा चुनाव में? चलिए अब दूसरी बात करते हैं, Vijay Choudhary की बात हमने आपको कही। Vijay Choudhary भी काफ़ी मंझे मंझाए नेता हैं और अपनी बातों को खुलकर रखते हैं। नीतीश कुमार के करीबी मंत्रियों में से Vijay Choudhary का नाम भी आता है। अब इसके बाद Ashok Choudhary Bihar सरकार के भवन निर्माण मंत्री हैं, उन्होंने कल क्या कहा? अभी हम महागठबंधन में हैं, अभी फ़िलहाल तो वो महागठबंधन में हैं और वो चाहेंगे कि वो महागठबंधन में ही रहें, यानी कि वो चाहते हैं, अभी कंफर्म नहीं है कि वो महागठबंधन में ही रहेंगे। जब हमने Ashok Choudhary से पूछा, कल ही वो इंटरव्यू आपने live cities पर देखा होगा, कि क्या आप कंफर्म है कि राजनीति तो संभावनाओं का खेल है, ये सभी जानते हैं, क्या आप मानते हैं कि इंडिया के साथ ही वे चुनाव लड़ेंगे? तो उन्होंने कहा कल किसने देखा। देखिए सबसे बड़ा इशारा Ashok Choudhary का, कल किसने देखा है? आज आप हमसे इंटरव्यू ले रहे हैं, रात को हमको हार्ट अटैक आ जाएगा, हम चल बसेंगे, कल आप बांसघाट आइएगा हमको देखने के लिए। तो ये तमाम बातें, यानी कि कल किसने देखा है, कल की गारंटी नहीं है। अगर सच में इंडिया अलायंस में सही समय पर सही फैसला नहीं हुआ, सीट शेयरिंग की बात नहीं हुई, और जहाँ तक नीतीश कुमार की पार्टी की बात है, जो जो सिटिंग सांसद हैं, यानी कि सोलह उनके एमपी हैं, सोलह से तो अधिक ही सीटें नीतीश कुमार की पार्टी की डिमांड है, यानी कि सत्रह हो सकता है, सत्रह से कम तो बिल्कुल नहीं। ये बातें तो पहले से ही स्पष्ट है, हम आगे और आपको समझाएंगे। Ashok Choudhary ने जो कहा, और इन दिनों आप देख रहे हैं नीतीश कुमार के जितने बेहद करीबी मंत्री हैं उनमें से कईयों का दिल्ली दौरा खूब हो रहा है, दिल्ली भी खूब जा रहे हैं। बिहार सरकार के कई बेहद करीबी मंत्री नीतीश कुमार के जो है, नीतीश कुमार के जो बेहद करीबी मंत्री हैं बिहार कैबिनेट के, वो इन दिनों दिल्ली दौरा भी खूब कर रहे हैं। ज़रा ध्यान से समझिएगा, दिल्ली दौरा भी खूब हो रहा है, यानी कि भले ही बीजेपी के बिहार वाले नेताओं ने कह दिया हो कि गेट बंद है, हमारे के यहाँ गेट खुला नहीं है, गेट बंद है, फिर भी फैसला किसे लेना है? जब नीतीश कुमार को सच में अगर उस तरफ जाना होगा, फिर से लौट कर जाना होगा, तो फैसला किसे लेना है? नरेंद्र मोदी को, अमित शाह को? बिहार इकाई से क्या मतलब है? जब बड़े बड़े नेता फैसला नहीं लेंगे, नीतीश कुमार एक तरफ होंगे, एक तरफ नरेंद्र मोदी होंगे, तो फिर रोकने वाला कौन होता है? लेकिन फिलहाल अभी बिहार में महागठबंधन में ऑल is well है, ये सभी नेता कह रहे हैं। कितना ऑल is well है, कितना सब कुछ सही है, ये आप खूब देख रहे हैं, समझ रहे हैं। क्या आपसी तनातनी नहीं बढ़ी है? आप इस बात को नहीं भांप रहे हैं? हमने बिहार सरकार के दो बेहद करीबी मंत्रियों के बयान तो आपको सुनाए, Vijay Choudhary ने क्या कहा, बिहार सरकार के मंत्री Ashok Choudhary ने क्या कहा। और Ashok Choudhary भी मंझे मंझाए नेता है, पहले कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष रहे हैं बिहार में, उस वक्त कांग्रेस ने सत्ताईस सीटें जीती थी, दो हज़ार पंद्रह की बात कर रहे हैं। Ashok Choudhary बिहार सरकार में शिक्षा मंत्री बनाए गए थे, उसके बाद संगठन का काम भी देखा। Ashok Choudhary एक समय तक JDU के संगठन का काम भी देखते आए हैं, उन्हें भी जिम्मेदारी मिली थी। और उसके बाद अब Ashok Choudhary का ऐसा कहना है कि कल किसने देखा है, अभी हम महागठबंधन में हैं, अभी तो हैं और रहना चाहते हैं। यानी कि मैं अभी यहाँ खड़ा हूँ, लेकिन अगर अभी यहाँ कैंपस में कोई प्रशासनिक लोग आ जाएं, कोई पुलिस के लोग आ जाएं और कहे कि नहीं आप यहाँ खड़े नहीं हो सकते हैं, ऐसी परिस्थितियाँ उत्पन्न हो जाए तो फिर मैं यहाँ खड़ा नहीं हो सकता हूँ, मैं मुझे यहाँ से जाना होगा। यानी कि अगर परिस्थितियाँ वैसी नहीं रहीं, नीतीश कुमार के मन मुताबिक परिस्थितियाँ नहीं रहीं, तो फिर कुछ भी हो सकता है। इस इशारे को भी समझिएगा। अब बात करते हैं बिहार सरकार के मंत्री Sanjay Jha की। Sanjay Jha जो कि नीतीश कुमार के साथ इंडिया अलायंस की बैठक में शामिल भी हुए हैं, कई बैठकों में शामिल हुए हैं। जितनी बैठकें हुई हैं उसमें नीतीश कुमार JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष थे उस वक्त ललन सिंह, वे भी शामिल होते थे, और Sanjay Jha बिहार सरकार के मंत्री, जल संसाधन विभाग के मंत्री हैं, आईपीआरडी के भी मंत्री हैं। उन्होंने क्या कहा, डिले तो बहुत हो गया है, डिले सच में बहुत ज़्यादा हो गया है। यानी कि JDU की नाराज़गी साफ साफ दिख रही है कि डिले तो बहुत हो गया है। और बिहार में देखिए, अभी बिहार का मौसम क्या है, घना कोहरा छाया हुआ है हर तरफ, आप तस्वीर देख रहे हैं जहाँ मैं खड़ा हूँ, घना कोहरा है हर तरफ, काफ़ी कड़ाके की सर्दी पड़ रही है। लेकिन इस कड़ाके की सर्दी में भी बिहार का जो राजनीतिक तापमान है वो काफ़ी बढ़ा हुआ है, जिसे आप घर बैठे ही भांप रहे होंगे, घर बैठे ही इस तापमान का अंदाज़ा आपको लग रहा होगा। भले ही मेरी बातें कुछ पॉलिटिकल लोगों को, कुछ जो राजनीतिक से जुड़े हुए लोग हैं, उन्हें मेरी बातें चुभ रही होंगी कि मैं क्यों किसी की तरफ इशारा कर रहा हूँ, क्यों बता रहा हूँ कि ऐसा हो सकता है। अभी ऐसा नहीं हो रहा है, मैं मान रहा हूँ खरमास के बाद कुछ होगा नहीं होगा, मैं उसकी भी गारंटी नहीं ले रहा हूँ, क्योंकि सच में कल किसने देखा है, कल क्या होगा। लेकिन ये भी बात सच है, जो उनके मंत्री कह रहे हैं, नीतीश कुमार के बेहद तीन करीबी जो मंत्री हैं, वो जो कह रहे हैं इशारों इशारों में, वो आप समझ सकते हैं। नीतीश कुमार का फिर से JDU का राष्ट्रीय अध्यक्ष बनना, अरुणाचल प्रदेश में कैंडिडेट डिक्लेयर कर देना JDU का, ये बात भी इशारा दे रही है कि क्या सच में कुछ हो सकता है। नीतीश कुमार अभी वेट एंड वॉच की स्थिति में है, अगर सच में सही समय पर फैसला नहीं लिया गया, क्योंकि एक बार फिर से भारत जोड़ो यात्रा पर राहुल गांधी निकल रहे हैं चौदह जनवरी से, वो बिहार भी आएंगे, बिहार के भी सात जिले उसमें कवर होंगे। तो राहुल गांधी तो जनवरी, फरवरी और मार्च मार्च तक वो भारत जोड़ो यात्रा में व्यस्त रहेंगे। क्या सच में राहुल गांधी के व्यस्त रहते हुए सीट शेयरिंग की बातें आसानी से हो जाएंगी? अगर बिहार की हम बात करें, अगर ठीक है सत्रह सीटें JDU को, सत्रह सीटें आरजेडी को, क्योंकि आरजेडी भी उससे कम सीट लेगी नहीं, तो क्या सच में चार सीटों पर कांग्रेस सिमट जाएगी बिहार में? ये क्या संभव है? या कांग्रेस सिर्फ चार सीटों पर मानेगी, वो भी तब जब राहुल गांधी काफ़ी व्यस्त हैं। और राहुल गांधी जब व्यस्त चलते रहेंगे तो उस वक्त फिर फैसले अंतिम तौर पर किसके साथ सोच समझ कर लिया जाएगा कांग्रेस के भीतर, ये भी देखना होगा। ये भी संशय बरकरार है, ये सब बातें भी दिमाग में चल रही होंगी। तो नीतीश कुमार क्या फैसला लेंगे कह पाना मुश्किल है। नीतीश कुमार की बातें समझना मुश्किल है। इन दिनों नीतीश कुमार काफ़ी चुप रहते हैं, शांत रहते हैं, और नीतीश कुमार की चुप्पी काफ़ी खतरनाक है। नीतीश कुमार की खामोशी काफ़ी खतरनाक है। नीतीश कुमार अगर नहीं बोल रहे हैं, खुलकर नहीं सामने आ रहे हैं, तो समझिए कुछ ना कुछ तो बातें हो रही हैं, कुछ ना कुछ खिचड़ी पक रही है। अब आने वाले समय में नीतीश कुमार क्या फैसले लेते हैं, नीतीश कुमार के जो बेहद तीन करीबी मंत्री है, देखिए एक बात कही जाती है, हो सकता है आप इससे वाकिफ़ रखते हो या नहीं रखते हो, संगत से गुण होत है, संगत से गुण जात। तो आजकल जो आसपास रहते हैं, जो उनके मंत्री, जो उनके बेहद करीबी हैं, उनकी बातें क्या हैं, उनकी बातें किस ओर इशारा कर रही हैं। Sanjay Jha ने क्यों गुस्से में कहा कि हाँ काफ़ी देर हो गई है, नीतीश कुमार को कोई संयोजक पद नहीं चाहिए, नीतीश कुमार किसी पद के मोहताज नहीं है, नीतीश कुमार को संयोजक नहीं बना। नीतीश कुमार भी इस बात को कई बार कह चुके हैं। लेकिन सीट शेयरिंग की बातें तो होनी चाहिए। और जो सीटिंग सीटें हैं, यानी कि कई ऐसी सीटें हैं जहां पर JDU के सांसद हैं, क्या सच में जहानाबाद में आरजेडी चुनाव नहीं लड़ेगी? क्या सच में गया में आरजेडी चुनाव नहीं लड़ेगी? क्या सच में सीतामढ़ी में चुनाव नहीं लड़ेगी आरजेडी? बहुत सारी सीटें हैं। मधेपुरा में आरजेडी चुनाव नहीं लड़ेगी, सुपौल में आरजेडी चुनाव नहीं लड़ेगी, बहुत सारी ऐसी सीटें हैं। आप समझ सकते हैं, मधुबनी में आरजेडी चुनाव नहीं लड़ेगी। बहुत सारी ऐसी सीटें हैं जहां पर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होना है, क्योंकि JDU ने साफ साफ कह दिया, Sanjay Jha ने भी कहा कि जो सिटिंग सीटें हैं उस पर तो कोई बात ही नहीं होनी है, उस पर तो कोई समझौता होगा ही नहीं। यानी कि जो 16 सीटें JDU ने जीत रखी हैं सिवान में, क्या आरजेडी चुनाव नहीं लड़ेगी? सिवान में क्या फिर से JDU ही चुनाव लड़ेगी? क्या शहाबुद्दीन एंड फैमिली और जो भी आरजेडी के जो उम्मीदवार रहे हों, क्या वे वहाँ चुनाव नहीं लड़ेंगे? तो वो सभी सीटें तो JDU के खाते में चली जाएंगी, क्योंकि सिटिंग सीटों पर तो समझौता होना नहीं है। तो सिटिंग सीटों पर समझौता नहीं होना है तो आगे फिर क्या होना है? क्योंकि अभी आगे काफ़ी संघर्ष होगा। सीट शेयरिंग की बातें जब उभरेंगी, अभी तो बात सिर्फ चर्चा ही हो रही है, शुरू भी नहीं हुई है, पता नहीं सीट शेयरिंग का ये फॉर्मूला कब तक तैयार होगा। अभी चर्चा होगी, संघर्ष देखने को मिलेगा, बहस होगी, लालू प्रसाद यादव होंगे, तेजस्वी यादव होंगे, और क्या सच में सीट शेयरिंग का फॉर्मूला जो तय होगा नीतीश कुमार को वो मंजूर होगा? आप इस बात को भलीभांति समझ रहे हैं। घना कोहरा है और इस घने कोहरे में प्रकाश जैसा जो चीर कर दिख रहा है, जो प्रकाश, जो रोशनी चीर कर दिख रही है, उसे आप बेहतर समझ रहे होंगे। जो मैं अपनी बातें रख रहा हूँ, अगर इन बातों में सच में कुछ आपको झूठ दिख रहा हो, कुछ आपको इसमें असत्य दिख रहा हो, कुछ आपको इसमें कन्फ्यूज़न दिख रहा हो, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख सकते हैं। लेकिन हाँ, क्या जब JDU ने खुलकर कह दिया कि काफ़ी डिले हो चुका है, काफ़ी देर हो रही है, Ashok Choudhary कल क्या होगा किसने देखा है, हम रहना चाहते हैं, रहेंगे ये कंफर्म नहीं है, क्योंकि कल किसने देखा है। Vijay Choudhary ने भी अपना गुस्सा दिखाया है, कहा है कि काफ़ी देर हो चुकी है, अभी भी हम वहीं हैं, तो फिर इन चार बैठकों में फ़ायदा क्या हुआ, क्या इसका फलाफल निकला, वो भी आप खूब समझ सकते हैं। तो Bihar Sarkar के तो तीन करीबी मंत्री हैं नीतीश कुमार के, Vijay Choudhary, Ashok Choudhary, Sanjay Jha, इन तीनों की बात हमने आपको बताई है और इन तीनों के बाद से फलाफल क्या निकल रहा है। क्या सच में खरमास के बाद बिहार में कुछ बड़ा खेल होगा? इस घने कोहरे में मैं जो आपसे बात कर रहा हूँ आप भली भांति समझ रहे होंगे। देखना होगा आगे होता क्या है। आप लाइव से बने रहें, आगे जो कुछ भी होगा नीतीश कुमार का फैसला, बात मानिए, नीतीश कुमार जो दाएं हाथ से इबादत लिखते हैं, बाएं हाथ को भी पता नहीं चलने देते हैं। तो नीतीश कुमार ने क्या फैसला तैयार किया है, क्या बातें होंगी। अभी राम मंदिर का प्राण प्रतिष्ठान भी होना है, जिसे लेकर आरजेडी के कई नेता पहले ही बेबाक तरीके से बोल चुके हैं, विवादित टिप्पणी कर चुके हैं, जिसे लेकर सही में समाज में थोड़ा सा कैसे क्या असंतोष है या नाराज़गी भी है, सोसाइटी में इन्वायरमेंट में काफ़ी इसे लेकर नाराज़गी है। आम लोगों की जो नज़र है वो इन बातों से काफ़ी दूर भाग रही है और कह रही है कि हाँ, आरजेडी के नेता जो है वो ठीक नहीं कर रहे हैं, चाहे वो शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर हो, फिर फतेह बहादुर सिंह हो, अतरी के विधायक अजय यादव हो, आरजेडी के जितने नेता हैं वो खुलकर कह रहे हैं। कई साधु संत तो इसका खुलकर विरोध कर रहे हैं। अब ऐसे में नीतीश कुमार सांप्रदायिक सौहार्द को बनाए रखना चाहते हैं, कम्युनलिज्म से समझौता नहीं करते हैं, क्राइम, करप्शन, कम्युनलिज्म। तो क्या ये बातें भी नीतीश कुमार को बर्दाश्त होंगी? देखना होगा। आप लाइव के साथ बने रहें। नरेंद्र मोदी, अमित शाह सभी बिहार आ रहे हैं। नीतीश कुमार का उससे पहले क्या रुख होगा, क्या फैसला होगा, सबको इंतजार है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ अगर इस वीडियो को Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।